आज की वीडियो में मैं बात करूँगा कि RXG जो RX100 के बंद होने के तुरंद बाद आई थी वो बाइक डिसकंटीनू क्यों हो गए थी और उसका फेलियर का रीजन क्या था वो गाड़ी बहुत अच्छी तरह से बनाई गई थी लेकिन जब पैक्टिकली वो जब मार्किट में आई तो उसने RX100 जैसा नाम क्यों नहीं कमाया जबकि इससे ज्यादा पावर्फुल थी और उसका इंजन 135 सीसी का था उसके बावजूद भी वो बाइक बजार में नहीं चल पाई तो उसके कुछ मोल भूत रीजन है मोल भूत कारण है जिसकी वज़े से वो बाइक नहीं चल पाई तो आज मैं इस वीडियो में आपको अपने टेकनीशन के द्वारा दिये हुए व्यूज को एक्सप्रेस करूंगा जो उन लोगों ने उस बाइक के बारे में मुझे बताए और मैं आपसे इस वीडियो में वो शेयर करूंगा जो आपको कहीं पे भी नहीं मिलेंगे पूरे यूट्यूब पर चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं कि आर एक्स जी अपने टैंग में क्यों फेल हो चुकी थी देखें ऐसा था कि जब आर एक्स अंडरेड जिन दिनों बंद हो रही थी ऐसा नहीं था कि इसका क्रेस भी बंद हो गया था यह उसका विपरीत नतीजा था कि लोग चाहते हुए भी इसको नहीं पापा रहे थे क्योंकि ये बंद होने के कागार पे आ चुकी थी इसका production बंद हो गया था लेकिन इसकी demand में कोई कमी नहीं थी company के उपर बहुत सारे orders तब भी due थे और demand थी और कई bookings जो मेरे भी notice में है जब मैं ये bike लेने गया था कि एक एक दिन में बहुत से dealers के उपर booking थी इस bike के लिए लेकिन RX100 बंद होने जा रही थी ये सब को पता था और इसी विश्वास के साथ वो लोग ये चारे थे कि अगली जो bike आईगी वो भी इसी की तरह बेजोड होगी लेकिन हकीकत कुछ और ही निकली जब company ने वो launch की तो सबस्पष्ट है हर company उसकी हर तरह से केरिंग करके ही सब कुछ जांटने के बाद ही market में launch करती है लेकिन बड़ी से बड़ी company का एक ही formula रहता है कि बजार में implement होता है जब ये product तो उसका नतीजा क्या आता है वो future ही बताता है आप लोगों ने पहीं बार सुना होगा कि बहुत सी company हैं कारों की अगर कुछ कमिया आती है तो वो कारे मंगवा ली जाती है market से शुरू में जब अगर वो दिक्कत खाती है तो ऐसी कंपनियों को भी थोड़ा सा रहता है जब launch होती है तो उसकी performance क्या बोलेगी वो लोगों की जबान बोलती है आरेक्स अंडर को बोलने के लिए किसी तारीफ की जुरूत नहीं है वो अपने आप में ही तारीफ है लेकिन आरेक्स जी सबसे पहले अपनी आवाज से मारी गई गाड़ी क्योंकि वो आवाज जो expected थी लोगों को वो उसकी अंदर नहीं थी इंजन शक्तिशाली था और दो अव्यक्तियों को बिठा के वो बहुत अच्छे पिकप को performance में देती थी लेकिन वो कुछ time तक ही था उसका performance उसके बाद उसमें कुछ कमिया आने लगी और कमिया भी वो थी जो इंजन से रिलिक्टिट थी ज्यादातर लोगों की जो शिकायत आ रही थी वो इंजन के compression को कम होने की आ रही थी इंजन का जो compression जो है वो कम हो जाता था और लोगों को लगता था कि इसका engine जन फेल हो चुका तो ज्यादा तर लोगों ने आरेक्स इंडर का स्वाद चका हुआ था कि इसलिए उनके दिमाख और हातों में वही थी उसको compare करते हुए उन्होंने आरेक्स जी के अंदर वो चीज ना देखते हुए उसको छोड़ना शुरू कर दिया और जब ये सारी reports मेरे technicians के पास भी पहुँची तो उन लोग के शुरूम में भी ये बात पहुँची कि आरेक्स जी में कोई बहुत बड़ी खामी है जो कि conventionally पूरी नहीं की जा सकती जो बाइक्स के अंदर होती है तो उन लोगों ने जितना दिमाख था लगा लिया था उसके बाद उनका कहना ये भी था कि कुछ Japanese technicians भी आये थे उन्होंने इसके उपर survey किया और पता लगाया कि ये problem कहां से आती है क्योंकि इसके engine की जो शक्ती है main तो उसी के उपर परिवर्तित हुई थी Rx का version जो है G में convert तब ही हुआ था और उसके पीछे कारण ही यही था कि उसको ज्यादा पावरफुल बनाना है तो हुआ यह कि वह उल्टा निकल गया अब इंजन जो बैड़ जाता था तो जो जैपनीज कारिगर थे उन्होंकों किया कि यहां के अंदर डस्ट बहुत है इंडिया में और जो इसका एलिमेंट है एक्जास्ट यहां पे उसके अंदर सफाई ना होना वो डस्ट को ऐसे पकड़ लिता था तो उन्होंने एक कन्वेंशनल आंसर ही बताया कि उसका साफ होना बहुत दरूरी है नई तो वो इंजन के रिंग्स को खा जाएगा तो यह जो टेक्निशन्स थे वो यही कह रहे थे कि भाईज अगर इंजन के रिंग्स को खा जाएगा तो आर एक्स अंड़ तो रफ और टफ चलाई जाती थी कि इतनी तो हिदायत लोगों को नहीं दी जाती थी कौन कैसा है कैसे चलाता है हमें क्या पता लेकिन उन गाड़ियों के तो हिंजन नहीं बैठे इसके क्यों बैठ रहे हैं तो उसके पीछे उन्होंने एक कुछ आर एंडी भी की जिसमें की इसकी गास किट को मोटा कर दिया सिलेंडर की अब उस गास किट को मोटा करने से उसके अंदर सॉलूशन थोड़ा सा ठीक हो गया और ये हिदायत दे के चले गए कि आगे से इसके एलिमेंट को बिलकुल क्लियर करके रखना है और सर्विस इसकी टाइंग से ही होनी चाहिए और गास किट आप पतले की जगा मोटा यूज करेंगे अब देखिए वो कितना मोटा है वो उनकी अपनी एक इन्वेंशन है उसके लिए मैं नहीं बता सकता आपको मोटे रूप से बता दिया है वो लोग उतना करके चले गए लेकिन हमारे जो इंडियन्स टेक्निशन्स थे उनको ये तसली नहीं हुई वो पिछली गाड़ियों से उसको कंपेर कर रहे थे और उसका हेड सिलेंडर थोड़ा सा इससे बड़ा है Rx100 का उसके नहीं आता तो उन्होंने एक अपनी डिजाइनिंग की एक्चली था क्या कि जिस प्रेशर से लोग भगाते थे उसको अगर उसका एलिमेंट किलियर नहीं है मतलब एक्जास्ट जो एर जो है इंजन में जाने के लिए बिल्कुल साफ नहीं है तो वो बाइक अपना इंजन का इदम गोड़ देती थी उसके अंदर अपनी कोई भी बचाने की पावर नहीं थी जैसे इन गाड़ियों में होती है कोई भी रिजर्व पावर नहीं थी कि वो अपने इंजन को प्रोटेक्ट कर सके वो सीधा अपने इंजन का ही दम गोड़ देती थी और उसके एक्जास्ट में जो गैसिस बनती थी हाई प्रेशर पे वो रिलीज नहीं हो पाती थी ज़्यादा था और यही कारण था कि उसका इंजन फेल हो जाता था और चुकि यह बहुत बड़ी समस्या थी और आर एंडी के विशेकी थी और टेक्निकल थी तो इस चीज को लेते वे और मेजर थी कंपनी ने इसको डिसकंटीनू कर दिया क्योंकि ज्यादा तर यही प्रॉलम उनमें आ रही थी और आप जानते हैं कोई भी कंपनी की जिसकी साह कितनी उची हो वो अपने कोई न्यू मॉडल से कंप्रॉमाइज नहीं करती है अगर कोई मार्केट में उसको नाम घठा रहा है तो वो तुरंट चेंज कर देती है तो ऐसा ही हुआ फिर बाद में आर एक्स वन थर्टी फाइव फोर गेर्स वाली आई फिर आर एक्स जैड आई तो यहां मैं आपको यह बता रहा था है कि हमारे इंजिनियर्स ने क्या किया आर एक्स जी को थोड़ी सी जिन्दगी देने के लिए ज्यादा क्योंकि अब मार्किट में तो आई चुकी थी लोगों ने खरीदी लिया था वापस तो कुछ होता नहीं है उन्होंने इसके एक्स आउस्ट के उपर कुछ काम किया अब यह उनका विशे है मैं उसको डिस्क्लोज नहीं कर सकता और उसके उपर उन्होंने सारे डाइमेंशन को कम्प्लीट समझ के उसको एक इस तरह से डिजाइन करके देते थे ग्राग को यह उसके बाद वो दुबारा नहीं आता था इस प्रॉलम को लेके लेकिन उसमें महनत ज्यादा हो जाती थी एक तरह से इंजन के काम के अलावा इंजन के अंदर डबल काम हो जाता था तो इस परकार से वो एक सरदर्दी हो गई और उस बाइक को जल से जल कम्पनी ने हटा दिया और जितनी भी अभी भी आरेक्स जी लोगों के पास पड़ी है तो कुछ किस्मत वाले होंगे जिनके इंजन ने प्रॉलम नहीं दी लेकिन जहां सत्तर परसेंट प्रॉलम्स की समस्य आती है वहां वो नाम नहीं होता और जहां सत्तर परसेंट प्रॉलम नहीं आती वहां नाम होता है तो इस तरह से एक तराजू भी है मार्किट में चलनेगा अगर आपकी बनाई हुई गाड़ी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं देगी तो इस पच्ट है आपके कॉम्पर्टीटर को उसका फायदा होगा तो आप उसके कॉम्पर्टीशन कैसे लड़ेंगे तो इसके चलते इस गाड़ी को आरेक्स जी को डिसकंटीनू करना पड़ा और फिर उतरी आरेक्स वन थर्टी फाइव जो जोरदार धमाके के साथ चली और उसमें कोई प्रॉलम नहीं आई वो आज भी लोग लेके सुखी हैं और फिर फाइव गेर्स में भी आगे उतरी वो भी सक्सेस रही आरेक्स सीरीज की लेकिन आरेक्स जी का फेलियर ही यही था कि यह हो सकता है कि किसी चीज़ को नाम जिसने कमा रखा हो बंद करना बहुत असान है लेकिन उतने ही नाम पे फिर दुबारा पहुंचाना है और नए चीज़ को लॉंच करके बनाना उसको फिर उतने अंजाम पे पहुंचाना बहुत मुश्किल होता है तो ये जो बाइक थी आरेक्स जी तो ये आरेक्स हंडर जैसा नाम नहीं कमा सकी जबकि उसका इंजन पावर्फुल था और बावजूद इसके की उसकी आवाज में इतना मजा नहीं था चाम नहीं था तब भी लोगों ने उसको लिया कोई अल्टरमेट नहीं था आरेक्स हंडर बंद हो चुगी थी तो ये सारी कहानी थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी उमिद करता हूँ कि आप लोगों को अब समझ आगया होगा और ये किसी ने आपको पूरे यूट्यूब में बताया भी नहीं होगा ज्यादा तर आरेक्स जी के रिंग्स जो होते हैं वो खतम हो जाते थे और उसी से ही कंप्रेशन जो है डाउन हो जाता था और इस प्रकार से इंजन की समस्या की शुरुआत हो जाती थी और आपको पता है रिंग्स कप खतम होते हैं जब फ्रेश एयर उसको नहीं मिलेगी तो वो प्रेशर वहीं रिलीज कर देगा इंजन और वहीं खराब कर देगा आपकी बाइक को इसलिए टाइम टू टाइम अपने इंजन की सर्विस कराएं और बगल में दिये वे ऐलिमेंट को अच्छे से साफ करवाएं इसलिए इस पर जोर होता है कि इसको जितना मर्दी दबा के भगा लो अगर नहीं भाग रही असी से उपर नहीं भाग रही तो आपकी गाड़ी में दिक्कत है फिर मत भगाओ उसको पहले सर्विस कराओ लोग वोई कर रहे थे आर एक्स अंडर समझी हुई थी उन्होंने दबा के भगा रहे थे तब परिणाम यही हो रहा था कि उसको डबल गैस्किट जो है मोटी गैस्किट लगाने का एक अनुरोध किया यहां के टेक्निशन से लेकिन समस्या वहाँ पर भी नहीं हुई खतम यह हर गाड़ी के साथ समस्या आ रही थी तो इस तरह से यह गाड़ी डिसकंटिन्यू कर दी गई यह जितनी भी बात मैंने आप से शेयर की है ये मैंने अपने 30 साल पुराने टेक्निशन से बात समझके आपके साथ शेयर की है क्योंकि उन लोगों को एक्सपिरिंस पहले से ही बहुत था और उन्होंने अपना शेयर किया इस बाइक में यह प्रॉलम आती थी तो क्यों बंदुई और उनी के शोरूम में वो जैपनीज लोग भी आये थे तो उन्होंने भी बताया कि वही इसमें ये समस्या ये ठीक कर लो ऐसे हो जाएगा लेकिन नहीं हो पाई वो चीज ठीक रिपोर्ट उपर तक गई होगी हो सकता है उसों डिसकंटीनू कर दिया हो तो ये कारण कुछ बंते हैं इन चीजों के डिसकंटीनू होने के जब मार्केट में कोई चीज नहीं लॉँच होती है तो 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 दोड़ना नहीं चाहिए लेने के लिए ये याद रखना पहले चार परफॉर्मेंस में क्या है कि आपको पता चलेगा कि चीज क्या निकली है उसके बाद पर्चस करो छे मेने के बाद तो उम्मेद करता हूँ कि आपको ये वीडियो समझ आ गई होगी और नेक्स वीडियो के लिए मुझे आ कि दीजे तब तक के लिए गुडबाए